Hey everyone, welcome back to Microb Talk your on YouTube channel. I am Himanshi once again with you. और आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ एडवर्टाइजमेंट जो कि रिलेटेड है जेआरएफ पोजीशन से। पहले एक एडवर्टाइजमेंट शेयर करूँगी, उसके बाद दूसरा। तो पहले वाले को शेयर करती हूँ। दोनों ही Indian Institute of Technology Kanpur में है। जेआरएफ की पोजीशन है Department of Biological Science and Bioengineering IIT Kanpur में। सो पोजीशन है जेआरएफ की। Minimum qualification MSc in life science होना चाहिए। डिजायरेबल होगा अगर आपके पास C S I R NET, GATE या D B T J R F है। अगर बात करें डिजायरेबल वर्क एक्सपीरियंस की तो आपके पास प्रायर वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए इन मोलिकुलर बायोलॉजी टेक्निक्स, इस तरह expression and purification of proteins, cellular signalling are required. In addition, hands on experience with membrane protein expression and purification are preferred. Salary range है थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। अब इन्होंने एक नोट दिया है कि जो पोजीशन है टेम्परेरी बेसिस पर है, इनिशियली वन ईयर के लिए है, जो कि एक्सटेंडेड है further based on performance of जो भी यहाँ पे प्रोजेक्ट या ट्रेनिंग जाने वाला है, बेसिकली प्रोजेक्ट स्टाफ जाने वाला है उनके, और दूसरा प्रोजेक्ट की ड्यूरेशन पर। इससे अलग एप्ली जो भी अप्लाई करना चाहते हैं तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अपना सीवी सेंड कर सकते हैं इस ईमेल एड्रेस पे। कौन सा है? G P C R biology dot sorry dot नहीं है, biology twenty twenty at the rate Gmail dot com. Important है, हार्ड कॉपी ऑफ एप्लीकेशन और any other degree certificate is not required at this stage. अगर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा तो आपको वहाँ लेकर के जाना है। लास्ट डेट है fifteenth of July. Interview and selection की बात करें तो जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे वो उनका इंटरव्यू लिया जाएगा ऑनलाइन, कोई भी टी ए डी नहीं दिया जाएगा फॉर अटेंडिंग द इंटरव्यू. जो एप्लीकेंट्स हैं, ठीक है, उनको मिनिमम, जो कि मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा नहीं करते हैं, ठीक है, या फिर डिज़ायरेबल वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, उनको नहीं बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। बात करेंगे अगली वैकेंसी की जो कि Indian Institute of Technology Kanpur में ही है। इसका डिटेल नोटिफिकेशन मैं अब आप लोगों के साथ आगे शेयर कर रही हूँ। जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। सो इन्होंने एप्लीकेशन इनवाइट किए हैं जूनियर रिसर्च फेलो यानी कि जेआरएफ के लिए Department of Biological Science and Bioengineering IIT Kanpur में। पोजीशन एक है यहाँ पर, minimum qualification MSc in life science है। डिज़ायरेबल होगा अगर आपके पास C S I R NET, GATE या D B T J R F का क्वालिफाई है। डिज़ायरेबल वर्क एक्सपीरियंस की बात करें तो आपके पास प्रायर एक्सपीरियंस होना चाहिए molecular biology technique, expression and purification of proteins, cellular signalling जिसकी रिक्वायरमेंट होगी। In addition hands on experience होना चाहिए with membrane protein expression and purification. Salary range thirty one thousand है।
नेक्स्ट जो है, जो पोजीशन है प्योरली टेम्परेरी बेसिस पे, इनिशियली वन ईयर के लिए है and it can be extended further based on performance till duration of the project. Application procedure की बात करें तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है उन्हें सीवी भेज सकते हैं G P C R biology twenty twenty at the rate Gmail dot com. जो भी हार्ड कॉपी है या कोई भी अदर डिग्री जो है वो आपको स्टेज पर नहीं भेजनी है। यहाँ पर डिग्री का certificate. Last date fifteenth of July है। इंटरव्यू एंड सिलेक्शन, जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो उनका इंटरव्यू ऑनलाइन होगा, कोई भी टी ए डी ए नहीं देंगे इंटरव्यू अटेंड करने के लिए। और जो भी एप्लीकेंट मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा नहीं करते हैं, इसके साथ साथ डिज़ायरेबल वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, उन्हें इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया जाएगा। जो इंचार्ज हैं वो हैं doctor Arun K Shukla, department of biological science and engineering, Indian Institute of Technology Kanpur. So ये था इन्फॉर्मेशन। I hope ये वीडियो आपके लिए अच्छा आज हेल्पफुल रहेगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching Microb Talk and also don't forget to subscribe us.